मेरी सभी माताओं और बहनों को करवा चौथ की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माता करवा और माता पार्वती की कृपा से आपका सौभाग्य अखंड रहे, इसी मंगल कामना के साथ आज की इस वीडियो में मैं आपको सभी को इस करवा के व्रत की संपूर्ण विधि बताऊंगा। तो देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम अकेले होते हैं, कहीं बाहर रह रहे होते हैं, हमें पूजा अकेले ही करनी होती है। तो ऐसे में हम किस तरह से पूजन कर सकते हैं, इसी की मैं आपको संपूर्ण विधि बताऊंगा, सरल पूजा विधि बताने वाला हूं। तो आप इस पूरी वीडियो को अंत तक जरूर देखें। साथ ही कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय मां करवा एक बार अवश्य लिख दीजिए। साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि हम हर रोज हर आपको ऐसी वीडियोज लाते रहते हैं जिससे आपका सौभाग्य हमेशा ही बढ़ता रहे, सुख समृद्धि आपके घर में हमेशा ही वास करे। तो देखिए दोस्तों, करवा चौथ का पावन त्योहार हर महिला, हर माता बहन के लिए बहुत ही शुभ होता है, बहुत ही महत्व रखता है। इस दिन सभी माताएं बहनें पूरे आस्था विश्वास के साथ निर्जला उपवास रखती है और माता करवा की पूजा करने के बाद चंद्रमा के दर्शन हो जाने के बाद ही पारण करती है। तो चलिए अब देख लेते हैं कि हमें पूजा किस प्रकार से करनी चाहिए। करवा चौथ वाले दिन नहा धोकर सोलह श्रृंगार कर ले और मेहंदी वगैरह आप लोग एक दिन पहले ही लगा लेते हैं और खूब सारी नई नई चूड़ियां पहनकर अपनी शादी का जोड़ा पहन सकते हैं। अपनी शादी की चुनरी, पीलिया आदि को ओढ़कर उसके बाद आप एक चौकी लगाइए। चौकी पर लाल रंग का कपड़ा बिछा लें और इस चौ, चौकी पर करवा माता को विराजमान कर लीजिए। बाजार में आपको फोटो मिल जाएगा, उस फोटो को लाकर आप करवा माता को इस चौकी पर विराजमान कर सकते हैं या फिर किसी दीवार के पास चौकी को लगाकर करवा माता की फोटो को आप उस दीवार पर भी चिपका सकते हैं। करवा माता के फोटो को फूलों का आसन देते हुए विराजमान करिए। शास्त्रों के अनुसार यह पूजा चंद्रमा के उदय होने से थोड़ा पहले ही करने का विधान है। पूजन में गणपति जी की भी पूजा करने का विधान है। इसी चौकी पर थोड़े से चावल रख करके आप गणपति जी को स्थान देते हुए गणपति जी का पूजन भी कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास कोई तस्वीर या मूर्ति है तो आप उनको विराजमान भी कर सकते हैं। एक कलश के ऊपर स्वास्तिक का चिन्ह बनाकर थोड़े से चावल रख करके उसके ऊपर कलश को स्थापित कर दीजिए और कलश जी का भी रोली, चंदन, पुष्प आदि से पूजन करिए। इस प्रकार पूजन करने के बाद आपको एक देसी घी का दीपक भी प्रज्वलित करना है। बाजार में आपको मिट्टी के करवे मिल जाएंगे जिनमें एक तरफ छेद होता है। इन छेद को, छेद वाले करवे आपको दो लेकर आने हैं। अगर आप अकेले पूजन कर रहे हैं तो आपको दो करवे की आवश्यकता होगी, इसीलिए आप दो करवे लेकर आए और गेहूं के आटे को लेकर के आप दो ढेरियां बनाकर उनके ऊपर इन दो मिट्टी के करवों को स्थापित कर दीजिए। दोस्तों, इन करवों को कभी भी खाली नहीं रखा जाता है। इन करवों में मिठाई आदि या फिर ड्राई फ्रूट्स भरे जाते हैं। अगर आपके पास ये सब उपलब्ध ना हो तो आप इसमें बतासे भी भर सकते हैं। यह सभी सामग्री आपको केवल एक करवे में भरनी है और दूसरे करवे में आपको जल भर लेना है। दोस्तों, आपको बता दें कि जिस करवे में आपने मिठाई, ड्राई फ्रूट्स या बतासे डाले हैं, वह करवा माता पार्वती के नाम का होता है। दोस्तों, जिस प्रकार से भी हमने आपको बताया है कि करवे होते हैं जिसमें आगे थोड़ा छेद होता है, उसमें आप कुछ कॉटन या फिर आटे को गूंथ करके उस आटे को उसमें चिपका दीजिए। दोस्तों, जिस करवे में हमने जल भरा है, इस करवे से ही चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है। इसीलिए आप चाहें तो इसमें कुछ चांदी का सिक्का या छल्ला आदि को चांदी की वस्तु अवश्य डाल दीजिए। दोस्तों, अब एक किसी गिलास या कटोरी आदि में थोड़ा सा पानी, उसमें थोड़ा सा गंगाजल मिला करके किसी पुष्प आदि या पत्ते की सहायता से सभी के ऊपर स्नान करवा दीजिए, यानी कि छींटे लगा दीजिए। और माँ करवा के लिए एक लाल रंग की चुनरी लेकर के माता रानी के जो तस्वीर, कैलेंडर या आपने जो भी लिया है उस पर उन्हें उड़ा दीजिए। और जो तस्वीर में जितने भी देवी देवता आपको दर्शन दे रहे हैं, यानी कि दिखाई दे रहे हैं, सूर्य देव आदि, देवगण आदि जितने भी दिख रहे हैं, आप उन सभी को तिलक करें, पुष्प चढ़ाएं। इस प्रकार से सामान्य सी पूजा की जाती है। इस प्रकार पूजन हो जाने के बाद आप माता करवा को सोलह श्रृंगार भी अर्पित अवश्य करें। आपको बाजार से ही बने बनाए सोलह श्रृंगार की सामग्री मिल जाती है। छोटी बड़ी जैसी भी आपकी श्रद्धा हो वैसी आप लेकर आ सकते हैं और माँ करवा को समर्पित कर सकते हैं। कहा जाता है कि माँ करवा की इस प्रकार से संपूर्ण पूजन करने से अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है, पति की आयु लंबी होती है और घर में कभी भी सुख समृद्धि और धन आदि की कमी नहीं होती है। दोस्तों, पूजन पूरा हो जाने के बाद आप एक किसी भी प्लेट में या किसी पात्र में आप थोड़ी सी मिठाई, ड्राई फ्रूट जो भी आपके पास हो, करवा माँ को भोग स्वरूप जरूर दीजिए और एक एक मिठाई का पीस या जो कुछ भी आपने दिया है उन करवों के ऊपर भी अवश्य रख दीजिए, भोग के नाम का रख दीजिए। और ये जो सभी सामग्रियां आपने रखी हैं, सुहाग की सामग्री जिस प्रकार से सोलह श्रृंगार आदि आपने जो भी रखा है, अपनी सासू माँ को दिया जाता है, या फिर सासू माँ ना हो तो सासू माँ के समान ही कोई वृद्ध महिला को या किसी भी पंडित पंडितानी को आप दे सकते हैं, किसी मंदिर में दे सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि यह सामग्री देते वक्त आपको कुछ दक्षिणा भी अवश्य देनी है। इस प्रकार पूजन पूर्ण हो जाता है और अपने हाथ में कुछ गेहूं के दाने लेकर के बाजार में पुस्तकें मिल जाती हैं दोस्तों, आपको वहां से करवा चौथ व्रत की जो कथा की जो किताब आती है उसे लेकर आप पढ़ लीजिए। अगर आप अकेले हैं तो स्वयं ही पढ़ लीजिए, अगर आप अकेले नहीं हैं, कोई आपके साथ वृद्ध महिला है तो वे आपको पढ़कर सुना सकती हैं, या फिर उन्हें अगर खुद ही याद है तो वो खुद भी बोल सकते हैं। इस कथा को पढ़े बिना या सुने बिना यह व्रत अधूरा माना जाता है। कथा पूरी हो जाने के बाद जो आपने अपने हाथ में गेहूं के कुछ दाने लिए थे, उन्हें आपको करवा माता के सामने या तस्वीर, फोटो जो भी आपके सामने है, जिस पर भी आपने पूजन किया था, आपको वहां पर डाल देने हैं। गेहूं के दाने डालते वक्त आपको ध्यान रखना है कि आपको सारे गेहूं के दाने नहीं डालने हैं, थोड़े से आपको बचा लेने हैं। आपने जो भी पहना है, सूट पहना है या फिर आपने साड़ी पहनी है, उसका जो पल्लू है आपको उसमें उसे बांध लेना है। जब आप चंद्रमा देव का पूजन करेंगे, कलश से जब आप उनको जल देंगे, अर्घ देंगे, तब आपको ये गेहूं के दाने आपको उस कलश में डालकर ही आपको अर्घ देना है। बहुत सी जगहों पर पूजन के वक्त छलनी से पति का मुख देखने का रिवाज होता है, तो आप उस छलनी को भी यहीं पर इस चौकी पर ही रख लेंगे और चंद्रमा का पूजन होने के बाद, अर्घ देने के बाद आपको ये सभी सुहाग की सामग्री अपनी सासू माँ को या फिर किसी वृद्ध महिला को जिसने आपको कहानी सुनाई है उसको, या फिर किसी भी मंदिर में आपको भेंट स्वरूप दे देनी है, दक्षिणा के साथ देनी है। बहुत से घरों की रीति रिवाज के अनुसार मीठे करवों का भी इस्तेमाल किया जाता है। जब मीठे करवों का इस्तेमाल करते हैं तो वहां पर आप करवों को परस्पर बदल लीजिए, यानी कि जो आपकी तरफ जहां आप बैठे हैं वहां पर आप जो बैठे हैं वहां पर जो करवा रखा है वो दूसरी ओर रख दीजिए और दूसरी ओर का करवे को उठाकर अपनी ओर कर लीजिए। इस प्रकार से करवों की फिराई की जाती है। ये मीठे करवे माता पार्वती के नाम के होते हैं और जो पानी वाला करवा होता है वह आपके नाम का होता है, जिससे आपको अर्घ देना है। जब आप पूजन पूरा होने के बाद चंद्रमा को अर्घ दे देंगे तब आपको ये मीठा करवा भी अपनी सासू माँ को ही दे देना है। जब आप करवों को फेर रहे होंगे, यानी अपना करवा दूसरी ओर कर रहे होंगे, दूसरा करवा अपनी ओर कर रहे होंगे, तब आपको माता पार्वती से कहना है, हे माँ पार्वती मुझे सुहाग दे, मुझे धन दे, यश वैभव दे। इस प्रकार की कामना करते हुए आपको उनको फेर लेना है। ध्यान रहे कि ये आपस में टकराने नहीं चाहिए। उसके बाद जब चंद्र दर्शन होंगे तो आप चंद्रदेव को अर्घ दीजिए और सभी सामग्री आप किसी को दान दे दीजिए। इस प्रकार से आपकी करवा चौथ की विधि पूर्ण होती है। ये संपूर्ण विधि इस प्रकार से थी और सरल थी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय माता दी, जय मां पार्वती।